Hello friends, welcome to physics time. Sorry अगर मेरी आवाज़ में प्रॉब्लम हो रही हो तो, बिकॉज मेरा गला ख़राब है आज। इनफैक्ट मैंने सोचा था आज प्लस टू की सारी वीडियोस ख़त्म हो जाएंगी संडे को, बट मुझे पॉसिबल नहीं लग रहा क्योंकि I am not able to record videos. तो बट मैं पूरी कोशिश करूँगी कि कल मॉर्निंग तक प्लस टू ख़त्म हो जाए, क्योंकि हमें कल प्लस वन स्टार्ट करनी ही करनी है। एंड साइड बाय साइड मैं एमएससी और बीएससी के लिए भी एक वीडियो बना रही हूँ जिसमें कुछ क्वेश्चंस कवर करेंगे हम सिर्फ, क्योंकि उन क्वेश्चंस के बेसिस पे हमें काफ़ी हेल्प हो जाएगी बहुत सारे टॉपिक्स रिवाइज करने में। बिकॉज बहुत सारे कमेंट्स में ये आ रहा है कि हमें आपको एमएससी और बीएससी लेवल के टॉपिक्स बता दूँ, बट इस टाइम पे टॉपिक्स का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो मैं कुछ दस या पंद्रह क्वेश्चंस की एक वीडियो बना दूंगी जिसमें काफ़ी टॉपिक्स कवर हो जाएंगे और आपके रिवाइज हो जाएंगे। तो <clears throat> Ray optics को की दो वीडियोस बनेंगी क्योंकि Ray optics बहुत बड़ी है। तो इसमें मैंने टॉपिक वाइज क्वेश्चंस रखे हैं। सबसे पहले हमने रखे हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के क्वेश्चंस। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, a ray of light enters from denser to rarer medium. Denser से रेरर मीडियम में एक रे ऑफ लाइट एंटर कर रही है जिसकी स्पीड डबल हो जाती है जैसे ही वो रेरर मीडियम में आती है। तो हमें क्रिटिकल एंगल बताना है टी आई आर के लिए। आपको पता है that critical angle sine C is equal to one by mu होता है। और म्यू कैसे निकालते हैं? म्यू जो ये है, ये है हमारा रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। इसको निकाला जाता है V two by V one. Rarer में जो स्पीड है बाय जो डेंसर में स्पीड थी, इन दोनों में रिलेशन दिया हुआ है कि रेयरर में स्पीड डबल होगी और डेंसर में स्पीड हाफ थी, तो two V by two by is equal to two. तो म्यू हमारा टू आ गया, तो साइन सी क्या आ गया वन बाई टू, और साइन की वैल्यू वन बाई टू का होती है थर्टी डिग्री पे। तो इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। ज़्यादा कुछ नहीं, बस एक दो चीज़ों को, कॉन्सेप्ट्स को माइंड में ऐड करना है कि कौन सा कहाँ से रिलेट होगा। क्वेश्चन नंबर टू, ये भी कुछ इसी तरह का क्वेश्चन है। इसमें बोला है कि हमें एक सेटअप दिया हुआ है, उसमें पहले जो हमने रे ऑफ लाइट यूज़ की वो रेड कलर की यूज़ की जिसकी वेवलेंथ थी लैम्डा वन। उसके बाद जो रे ऑफ लाइट यूज़ की उसकी जो थी लैम्डा टू थी, येलो यूज़ की वो। दोनों में क्या होगा, क्रिटिकल एंगल चेंज हो जाएगा। तो हमें दोनों के क्रिटिकल एंगल्स का रिलेशन बताना है। अब हमें पता है दैट साइन सी, हमें पहले तो क्रिटिकल एंगल को वेवलेंथ से रिलेट करवाना पड़ेगा। हमें पता है कि साइन सी क्या होता है, वन बाई म्यू। म्यू को अगर हम जनरली देखें, म्यू का क्या होता है formula, C by V. C is the speed of light in air या vacuum, V is the speed of light in medium. ये आ गया वी बाई सी। हमें पता होना चाहिए कि वेलोसिटी को कैसे लिखते हैं, lambda by mu into C.
जो हमें पता होना चाहिए दैट टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन किस चीज़ का फिनोमिना है, रिफ्रैक्शन का। रिफ्रैक्शन में कभी भी फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं होती, ना ही सी चेंज होगा, ये दोनों हो गए कॉन्स्टेंट्स। तो साइन सी जो है किसके प्रोपोर्शनल हो गया, लैम्डा के। इसका मतलब रेड कलर के लिए साइन थीटा हो गया। सपोज क्रिटिकल एंगल है, कुछ भी उठा सकते हैं आप, एंगल का नाम ले लिया आपने थीटा है, वो किसके इक्वल हो गया, वी वन के, मतलब प्रोपोर्शनैलिटी में निकाल रहे हैं तो वो क्या आ गया, लैम्डा वन के इक्वल। और साइन थीटा वन येलो के लिए क्या हो गया, लैम्डा टू के प्रोपोर्शनल, यानी कि लैम्डा वन किससे बड़ा हुआ, लैम्डा टू से। कैसे, लैम्डा वन किसकी वेवलेंथ है, रेड की, और लैम्डा टू किसकी वेवलेंथ है, येलो की। तो आपको पता होगा किसकी वेवलेंथ बड़ी होती है, रेड की बड़ी होती है। So lambda one is greater than lambda two. Accordingly sine theta किससे बड़ा हो जाएगा, साइन थीटा वन से। और आपको पता है जैसे जैसे साइन में थीटा बड़ा होता जाता है वैसे वैसे उसकी वैल्यूज बड़ी होती जाती है। So theta is greater than theta one, तो यहाँ पर क्या आ गया हमारा थीटा वन जो है छोटा है थीटा से, यानी कि जो हमारा, अ, नया क्रिटिकल एंगल आएगा येलो के लिए वो थीटा से छोटा आएगा। बस ये आ गया हमारा आंसर। नाउ कुछ प्रिज्म के क्वेश्चंस हैं इसमें। प्रिज्म के एक दो क्वेश्चंस हैं जो, अ, पेपर के लायक हैं, जो आ सकते हैं। इसमें एक ये क्वेश्चन है, प्रिज्म है उसका मैक्सिमम रिफ्रैक्टिव एंगल निकालना है जब हमें उसका क्रिटिकल एंगल दिया हुआ है कितना, सी। अब क्रिटिकल एंगल कितना है, सी। अब आपको ये पता होना चाहिए कि रिफ्रैक्टिव एंगल किसको बोलते हैं। ये जो प्रिज्म बनाया हमने, इसकी दोनों रिफ्रैक्टिव साइड्स जो हैं इनके बीच का जो एंगल होता है उसे बोलते हैं रिफ्रैक्टिव एंगल, यानी एंगल ऑफ प्रिज्म को यहाँ पर रिफ्रैक्टिंग एंगल बोला गया है प्रिज्म का। ठीक है, तो एक ही बात कर रहे हैं। ए का फॉर्मूला क्या होता है, R one plus R two. ये वाला आर वन है, ये are to है। अब इस आर वन और are to को क्रिटिकल एंगल से छोटा होना पड़ेगा, वरना प्रिज्म से लाइट अंदर से पास ना होके वापस चली जाएगी, टी आई आर हो जाएगा फिनोमिना। यानी आर वन और are to को किससे, क्रिटिकल एंगल से क्या होना पड़ेगा, छोटा। इसीलिए R one plus R two को टू सी से छोटा होना पड़ेगा, और R one plus R two क्या है, ए, ए को टू सी से छोटा होना पड़ेगा, यानी ए की मैक्सिमम वैल्यू टू सी जा सकती है, उससे ज़्यादा नहीं होगी। क्लियर? तो यहाँ पर आंसर क्या हुआ, maximum value for, uh, refractive angle is two C is the answer. अब यहाँ पर सी की वैल्यू अगर आपको क्वेश्चन में दे भी दे तब उसके हिसाब से निकाल देना क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसमें बोला है ए रे ऑफ लाइट है वो प्रिज्म के एक पार्ट पे नॉर्मली आ रही है, इंसिडेंट नॉर्मली, और वो कितना एंगल बना रही है, थर्टी डिग्री का। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, रूट टू। हमें एंगल ऑफ डेविएशन निकालना है रे का।
देखो ये बनाया हुआ है, फिर भी बता देती हूँ। जैसे प्रिज्म है, इस पे कोई right ray of light normally fall करी, अगर वो नॉर्मली फॉल कर रही है तो वो नॉर्मली यहाँ तक तो जाएगी, ठीक है, उसके बाद वो थोड़ा सा रिफ्रैक्शन हो जाएगा उसमें, ठीक है। अब जो यहाँ पर अगर हम इस पॉइंट पे नॉर्मल बनाए, पॉइंट पी पे, तो इन दोनों के बीच में जो एंगल है वो थर्टी डिग्री दिया हुआ है। हम ये वाला एंगल निकालेंगे आर, कैसे? By Snell's law. Snell's law के अकॉर्डिंग इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है mu, mu into sine I is equal to mu A. बाहर क्या है? एयर है, अगर कुछ नहीं दिया तो एयर या वैक्यूम है बाहर। Mu A into sine R, और म्यू कितना दिया हुआ है? रूट टू, आई की वैल्यू कितनी दी है? थर्टी डिग्री, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर कितना होता है? वन, तो यहाँ से साइन आर की वैल्यू क्या निकल जाएगी? वन बाई रूट टू, और आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी? Forty five degree. डेविएशन कैसे निकालते हैं? आर माइनस आई. आर कितना है? फोर्टी फाइव डिग्री और आई कितना है? थर्टी डिग्री, तो फिफ्टी फिफ्टीन डिग्री का डेविएशन हुआ है इसमें। अ, इसमें डेविएशन इतना छोटा हुआ है इसलिए ये रे सीधी जाती हुई दिखाई दे रही है, but it's not actually straight, ये थोड़ा सा बेंड हुई है यहाँ पे। नाउ थर्ड क्वेश्चन है कि, अ, एंड किस कलर में स्कैटर्ड मिनिमम होगा, कौन सा कलर, मतलब किसकी इंटेंसिटी सबसे कम आएगी, कौन सा कम से कम स्कैटर होगा। उसके लिए एक तो ये फॉर्मूला होता है रेले स्कैटरिंग के अकॉर्डिंग पूछे अगर, एक और फॉर्मूला होता है उसके अकॉर्डिंग भी जो इंटेंसिटी है वो प्रोपोर्शनली होती है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो जिसकी वेवलेंथ सबसे बड़ी होएगी उसकी इंटेंसिटी सबसे कम होएगी, वो सबसे कम स्कैटर होगा, यानी कि रेड। नेक्स्ट, ये भी सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू वाला, बस इसमें कुछ उसमें क्रिटिकल एंगल दिया हुआ था, इसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है। इसमें बोला है कि एक प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टू है तो उसका मैक्सिमम रिफ्रैक्टिव एंगल निकालना है, यानी एंगल ऑफ प्रिज्म मैक्सिमम निकालना है। A is equal to R one plus R two, यहाँ साइन सी निकाल लेंगे, critical angle one by mu होता है वन बाई टू, तो क्रिटिकल एंगल कितना हो गया थर्टी डिग्री, यानी आर वन को और are to को थर्टी डिग्री से कम होना पड़ेगा, यानी R one plus R two sixty degree से कम होंगे, यानी ए को सिक्सटी डिग्री से कम होना पड़ेगा, अदरवाइज टी आई आर हो जाएगा और जिसकी वजह से प्रिज्म में से रे ऑफ लाइट्स पास नहीं करेंगी। तो आर वन और are to का थर्टी डिग्री से कम होना ज़रूरी है। तो ए मैक्सिमम कितना हो सकता है सिक्सटी डिग्री, तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा सिक्सटी डिग्री। इसके बाद क्वेश्चंस हैं लेंस के लगा लो या रिफ्रैक्शन के क्वेश्चंस जो होते हैं। क्वेश्चन क्या है, ज़्यादातर देखो क्वेश्चन स्नेल्स लॉ पे आते हैं, काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं स्नेल्स लॉ पे, वो इंपॉर्टेंट है तो उसी के अकॉर्डिंग बता रही हूँ।
इसमें एक रे ऑफ लाइट है जो वैक्यूम से मीडियम में आ रही है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है। हमें क्या बताना है, उसका एंगल ऑफ इंसिडेंस बताना है जब angle of incidence angle of refraction के ट्वाइस है। सिंपल क्वेश्चन है, बस स्नेल्स लॉ लगा देंगे, mu is equal to sine i by sine r. I और आर में क्या रिलेशन है, आई जितना है आर उसका हाफ है। अब अगर हमें आई निकालना है तो आर को एलिमिनेट कर दो, आर क्या हो गया I by two. Sine i को खोल दो साइन टू थीटा का फॉर्मूले से। साइन टू थीटा क्या होता है, two sine theta cos theta, यानी two sine i by two cos i by two. इससे ये कट गया, हमारे पास क्या बच गया, mu by two is equal to cos i by two. Cos को इधर ले गए, cos inverse mu by two, और आई क्या आ गया दिस। तो ये हो गया हमारा आंसर। मतलब देखो ऑप्शंस देके ये कंफ्यूज मत होना कि कैसे निकलेगा, क्या फॉर्मूला लगेगा। लगने को तो यहाँ सिंपल स्नेल्स लॉ लगा है और कुछ भी नहीं हुआ है, तो इजी होते हैं। ये वाला क्वेश्चन है सेकंड, ये इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, थोड़ा सा अपना माइंड यूज करोगे तो हो जाता है। बट वही बात है कि पेपर में टाइम ही नहीं होता कि दिमाग लगाएँ कैसे, तो इसीलिए ये क्वेश्चन ज़रूरी हैं। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना उधर आइडियाज आएँगे पेपर में बैठ के कि आपको कैसे क्वेश्चन सॉल्व करना है। इसमें बोला डायामीटर दिया है एक प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस का सिक्स सेंटीमीटर, थिकनेस दी हुई है थ्री एम एम, स्पीड दी है लाइट की मटेरियल के अंदर इतनी, यानी स्पीड दिया है, यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और फोकल लेंथ निकालनी है। अब देखो यहाँ पर हमें प्लेनो कॉन्वेक्स दिया है इस तरह का लेंस। अब यहाँ से इसका जो ये वाला पार्ट देखो, ये एक सर्कुलर पार्ट है जिसका सेंटर कहीं यहाँ लाई करेगा, तो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस कितना हो जाएगा आर, और ये डिस्टेंस भी क्या हो जाएगा आर, क्योंकि रेडियस है ये तो इसका। इसकी थिकनेस कितनी दी है थ्री एम एम, यानी कि ये कितना हो जाएगा distance R minus three by ten, centimetre में चेंज कर दिया हमने सारा प्रोसेस, एम एम को सेंटीमीटर में चेंज कर दिया। ये कितना है आर, और इसका डायमीटर कितना है सिक्स, यानी ऊपर वाला कितना हो गया थ्री, यानी कि इस ट्रायंगल पे पाइथागोरस लगा के आर निकाल सकते हैं। तो ये पाइथागोरस लगाई और आर कितना आ गया fifteen point fifteen centimetre. Mu क्या होता है सी बाय वी, सी हमें पता है, वी ऊपर दिया हुआ है तो यहाँ से म्यू निकल गया वन पॉइंट फाइव। अब क्या लगा देंगे हम lens maker formula, one by F is equal to mu by one, one by R. One by R क्यों लगा है, फॉर्मूला तो ये नहीं होता one by R one minus one by R two, क्योंकि जो यहाँ पर दूसरा सरफेस है आर टू वाला वो है प्लेन, प्लेन के लिए आर की वैल्यू क्या होती है इन्फानाइट, इन्फानाइट यानी कि वन बाई आर की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो, इसलिए वो नहीं लगा फॉर्मूला, इसलिए बस इतना ही लगा दिया। वैल्यूज पुट कर दो सारी, तो एफ की वैल्यू क्या आ जाएगी थर्टी सेंटीमीटर के आसपास आ जाएगी। सो ये हो गया हमारा आंसर।
देखो ट्रिक्स बहुत सारी लगती है क्वेश्चन में, छोटी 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 छोटी, अगर आप उन छोटी छोटी चीज़ों को मिस कर दोगे तो क्वेश्चन का आंसर ही पलट जाएगा। नाउ थर्ड, ये लास्ट क्वेश्चन है वीडियो का। इसके बाद जो टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप क्वेश्चन है, प्लस थोड़े बहुत मिरर के क्वेश्चंस हैं, और जो एक दो Ray optics के और क्वेश्चन रह गए होंगे उसकी एक और वीडियो बना दूंगी। यानी Ray optics थोड़ी बड़ी है, थोड़ी दो वीडियोस में कवर होएगी। इसमें बोला है कॉन्केव लेंस दिया हुआ है जिसमें इमेज और ऑब्जेक्ट के बीच का डिस्टेंस टेन सेंटीमीटर है, मैग्नीफाइंग पावर दी हुई है, magnification one by four. Focal length निकालनी है तो कैसे निकालेंगे? हमें ये दिया हुआ है कि कॉन्केव लेंस है। अब अगर याद हो आपको कॉन्केव लेंस में वर्चुअल इमेज फॉर्म होती है, तो अगर यहाँ ऑब्जेक्ट पड़ा है तो यहाँ इमेज होगी कहीं। मैग्नीफिकेशन कितनी दी हुई है? वन बाई फोर, वो क्या आती है? वी बाई यू, यानी u is equal to four V, यानी यू जितना भी है वी उसका, अ, मतलब वी जितना भी है यू उसका चार गुना है। हमने मान लिया कि v जो है इमेज का डिस्टेंस है वो है x, तो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस कितना होएगा? फोर एक्स ऑटोमेटिक, और इनके दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना होएगा? थ्री एक्स, और थ्री एक्स की वैल्यू क्वेश्चन में दी हुई है कितनी? टेन सेंटीमीटर, यानी x कितना निकल गया? टेन बाय थ्री। अब हमने क्वेश्चन में सपोज किया था v कितना है? x ten by three centimetre, u कितना है? फोर एक्स, यानी कि x की वैल्यू पुट कर दो फोर्टी बाय थ्री सेंटीमीटर। अब, अ, लेंस फॉर्मूला लगा दो यहाँ पे, one by F is equal to one by V minus one by U. अब आप सोचोगे यहाँ मैंने सारे पॉजिटिव क्यों उठाए हैं जबकि अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला सारे नेगेटिव उठने थे। तो अगर इन सबको नेगेटिव उठा लोगे तो सेम आएगा ना। जब तीनों चीज़ें एक डायरेक्शन में हो ना तो उन्हें पॉजिटिव उठा के चल सकते हो आप, क्योंकि साइन अगर आप नेगेटिव तीनों में लगा भी दोगे तब भी वो कैंसिल हो जाएगा। तो v और u की वैल्यू पुट कर दो, ये आ गया नाइन बाई फोर्टी, तो f का आ गया forty by nine is equal to four point four centimetre. तो ये भी अपने आप में क्वेश्चंस इसलिए ज़रूरी है करने, आप लोगों के, आप लोगों को लगेगा कि बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बट सिंपल क्वेश्चन बहुत ज़रूरी है करने, क्योंकि वो उनकी प्रैक्टिस हम छोड़ देते हैं, बीच में एक दो क्वेश्चंस वैसे वैसे आते हैं छोटे मोटे, हम करते नहीं, और वही क्वेश्चन पेपर में आते हैं फिर वो वहाँ भी नहीं करते। इसलिए बीच में एक दो सिंपल क्वेश्चंस करने भी ज़रूरी हैं जिनसे हमारे फॉर्मूला के ऊपर हाथ बैठा रहे। तो ये हमारी Ray optics हो गई। अगर आपको आवाज़ मेरी समझ नहीं आई है, please I am sorry for that, मेरा गला कल तक ठीक हो जाएगा, मैं कोशिश करती हूँ, तो कल वीडियोस प्रॉपर वॉइस में बनाऊंगी। अ, अभी के लिए thank you and please subscribe the channel, और जितने भी आपके फ्रेंड्स htet दे रहे हैं प्लीज़ उनके साथ वीडियो शेयर करें, उनका भी क्लियर हो जाएगा, उनकी भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। Thank you.